गुड मॉर्निंग एवरीवन, एक और new day trading live education में मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। डेट है आज का JUNE 26, आज वेडनेसडे है एंड टाइम हो रहा है 9:18 AM। So today's market आज ओपनिंग दिया है समवेयर अराउंड इसी लेवल के आसपास में। कल इसी लेवल से मार्केट बंद हो गया। कल हम लोगों ने बहुत सारा टाइम वेट किया, लेकिन हम लोगों को कोई भी अपना प्रॉपर सेटअप नहीं दिखा। मुझे बस एक सेटअप दिखा था बाइंग का, जो कि था ये रिट्रेसमेंट पे। लेकिन बात को समझिएगा, टॉप में रिट्रेसमेंट के बेसिस पे अगर आप बाय करते रिस्क रहता है, तो वो रिस्क को ही देखते हुए मैंने अपने कैपिटल को इन्वेस्ट नहीं किया। मुझे ये चीज़ पता था कि सपोज अगर मार्केट ऊपर नहीं जाता तो ये लेवल से बहुत ईजिली फिर मार्केट बड़ा फॉल में भी जा सकता था। हर चीज़ों को सोच के ही मैं यहाँ पे एक ट्रेड प्लेस करता हूँ। एंड हम लोगों के आंखों के सामने ही अगर आप देखेंगे तो मार्केट ने कितना ज़्यादा मोमेंटम कर दिया, ठीक है। इतना ज़्यादा ऊपर जाने का तो एक्सपेक्टेशन नहीं था, बस एक छोटा सा ही प्रॉफिट के लिए मैं प्रिपेयर हो रहा था, लेकिन मैंने सोचा कि कोई दिक्कत नहीं है, अगर कल मुझे नहीं मिलेगा तो आज मिल जाएगा। एंड जो भी इंसिडेंट्स मेरे साथ में हो रहा है मैं आप लोगों तक शेयर करने का ट्राई करता हूँ। मुझे पता है लोग सही नहीं बोलते, गलत कमेंट करते हैं, ट्रेडिंग नहीं आती है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन मैं अपने तरीके से मेरा जो भी एक्सपीरियंस है ना वो चीज़ मैं आप लोगों तक बस शेयर करना जानता हूँ, चाहे मेरे साथ जो भी इंसिडेंट्स हो। आज मार्केट ओपन हुआ है ये लेवल के आसपास में। कल अगर आप देखेंगे ना तो ये लेवल के आसपास में कितना ज़्यादा मार्केट का फाइट हुआ, ऊपर नीचे ऊपर नीचे मार्केट बहुत ज़्यादा किया है ना, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो। एंड आज इसी लेवल पे ही मार्केट ने ओपनिंग देके अभी इसी लेवल पे ड्राइव कर रहे हैं। देखते हैं किस तरीके से मार्केट यहाँ प्ले आउट कर रहा है। वेट करेंगे हम लोग, अगर ज़्यादा तेजी में रहा तो हम लोग ना यहाँ पे काम करेंगे, चले जाएंगे पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे एंड पाँच मिनट पे सेटअप फाइंड आउट करने का ट्राई करेंगे। ओके, टाइम हो रहा है नाइन ट्वेंटी वन, वेट करेंगे, अपडेट करता हूँ मैं आप लोगों को। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे, मेरे वीडियोज़ को सीखने को मिलता है, एक लाइक करके ज़रूर सपोर्ट कर दीजिएगा। थोड़ा ध्यान दीजिएगा, टाइम हो रहा है नाइन फोर्टी सिक्स, वेट कर रहे हैं, ऑब्जर्व कर रहे हैं मार्केट को। यहाँ पे अगर आप देखेंगे ना तो जो मार्केट ने स्ट्रॉन्गनेस शो किया था ना, उसको कहीं ना कहीं थोड़ा सा ब्रेकडाउन देके अपने आप को मेंटेन करने का ट्राई कर रहे हैं। लोग ये सोचते हैं कि मार्केट तो फॉल कर रहा है सर, यहाँ पे ट्रेड क्यों नहीं कर रहे हैं। देखिए, ट्रेड करने के लिए ट्रेड सेटअप होना बहुत ज़रूरी है। ये पॉसिबल है कि मार्केट बहुत ज़्यादा जो है ना नीचे आ जाए, ठीक है, लेकिन मुझे कोई सेटअप ना मिले। सो यहाँ पे देखते हैं मार्केट कितना नीचे आ रहा है एंड हम लोगों के पास में जो रिट्रेसमेंट एक एरिया है वो होगा हम लोगों का प्रीवियस ड्राइंग्स को हम लोग रिमूव कर रहे हैं। एंड जो कल का मार्केट ने बेस डेवलप किया ना, ये बेस ही हम लोगों का एक बेस पॉइंट हो जाएगा एंड हम लोगों का ये वाला एक हाई पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। As per our Fibonacci retracement low to high के अकॉर्डिंग अगर आप देखेंगे तो एकदम देखिए पॉइंट फाइव तक के आसपास में मार्केट आने का ट्राई कर रहा है, ठीक है। तो क्या ये लेवल में एक रिट्रेसमेंट पॉसिबल है, देखते हैं। यहाँ पे जो भी स्ट्राइक प्राइस होगा फिफ्टी टू थ्री हंड्रेड का ले लेंगे हम लोग, ठीक है। फिफ्टी टू थ्री हंड्रेड का वन सा मिनट कॉल ऑप्शन में प्राइस चल रहा है टू वन एट का, एंड जुलाई का कितना चल रहा है एक हज़ार, एंड ये वाला कितना चल रहा है, ये भी ज़्यादा है, ठीक है। यही वाला हम लोग लेने का ट्राई करेंगे 150 क्वान्टिटी के साथ में। ओके, वेट करेंगे, अपडेट करता हूँ। इस लेवल को थोड़ा सा ध्यान रखना, कल की तरह नहीं होना चाहिए एकदम से आया एंड एकदम से मार्केट ऊपर चले जाए, इसीलिए ऑर्डर हम लोगों को प्लेस भी करना पड़ेगा। ओके, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, कैंडल्स बिहेवियर थोड़ा बहुत सपोर्ट तो कर रहा है, प्राइस थोड़ा सा ऊपर मिल रहा है हम लोगों को, ठीक है। और भी क्वान्टिटी ऐड करेंगे, अभी फ़िलहाल हम लोग डेढ़ सौ क्वान्टिटी ऐड करते हैं। चलिए देखिए, अगर सेटअप मिलता है तो सही लगता है, लेकिन अगर सेटअप नहीं मिलेगा ना तो फिर काम नहीं कर पाएंगे दोस्तों। थोड़ा बहुत और भी नीचे आ सकता है मार्केट, सो और भी क्वान्टिटी मैं यहाँ पे 150 एड ऑन करने का प्लान करूँगा, ठीक है। ये लेवल के आसपास में हम लोग और भी 150 क्वान्टिटी हम लोगों का पेंडिंग है, और भी हम लोग यहाँ पे एड ऑन करने का प्लान करेंगे, ठीक है। वेट करेंगे, अपडेट करता हूँ। अगर आप लोगों को वीडियो मेरा पसंद है, मेरा trade setup, simple trade setup अगर पसंद आए, लाइक ज़रूर कर दीजिएगा वीडियो को। ओके, कोशिश कीजिएगा वीडियो को लास्ट तक देखने का। 200 पॉइंट का टारगेट चलिए मिनिमम तो रखेंगे, and stop loss one is to one के अकॉर्डिंगली, ठीक है। देखते हैं कैसा बिहेव कर रहा है मार्केट, अपडेट करता हूँ। थोड़ा ध्यान दीजिएगा, टाइम हो रहा है 9:54 एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं सडन किस तरीके से मोमेंटम आना स्टार्ट कर दिया मार्केट ने। अगर थोड़ा सा और वेट करते ना, अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पाता हम लोगों को। ओके, यहाँ पे काम करेंगे ना, पार्शियल मुझे यहाँ पे स्क्वायर अप भी करना है, कुछ क्वांटिटी 75 क्वांटिटी मैं यहाँ पे स्क्वायर अप करने का प्लान कर रहा हूँ ट्रेडर्स। लेकिन पता है क्या, मार्केट इतना वोलेटाइल है ना, एकदम से फिर नीचे आ जा रहा है, एकदम इमीडिएटली फिर नीचे नहीं आएगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। ऊपर से थोड़ा बहुत ट्रेंड लाइन का भी रिजेक्शन मिल सकता है, ये देख रहे हैं आप लोग। थोड़ा सा क्रिटिकल सिनेरियो तो है ट्रेडर्स। देखिए कोई भी चीज़ इतना आसानी से नहीं होता है, मेहनत लगती है। अगर आप कोई भी ट्रेड में है उसमें मेहनत है, आपको वेट करना पड़ता है, सही टाइम पे आपको निकलना भी होता है, ठीक है। यहाँ पे स्क्वायर ऑफ करने के बारे में प्लान कर रहा हूँ, लेकिन और भी क्वान्टिटी हम लोग ऐड करने वाले थे 150, अगर थोड़ा बहुत नीचे आता ना तो और भी 150 में ले लेता। 12,000 इंटू टू मतलब 24,000 तक के आसपास, चौबीस पच्चीस हज़ार का प्रॉफिट हो जाता। लेकिन मार्केट नीचे नहीं है, जिस वजह से थोड़ा सा कम प्रॉफिट मिलेगा शायद। लेकिन हाँ, प्रॉफिट अगर बुक भी नहीं करेंगे ना तो फिर नीचे आ जाएगा, है ना। अब दोबारा से फिर ऊपर जाने का एक्सपेक्टेशन और फिर वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा, ठीक है। थोड़ा सा वेट कीजिएगा, मैं थोड़ा सा ना बड़ा प्रॉफिट लेने के लिए प्लान कर रहा हूँ, क्योंकि अगर आप देखेंगे ना तो प्रॉफिट नहीं चल रहा है, बस दस हज़ार तक के आसपास का ही प्रॉफिट चल रहा है, ठीक है। देखिए बुक कर लेंगे तो हो जाएगा दस हज़ार का प्रॉफिट, लेकिन मैं चाह रहा हूँ थोड़ा सा अगर हम लोग आगे बढ़ सके। ऐसे मार्केट में क्वान्टिटी भी ज़्यादा लेने का मन नहीं करता है हम लोगों को। चलिए ठीक है, 75 स्क्वायर ऑफ करेंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे, अपडेट करता हूँ। चार्ट पे फुल फोकस आपका होना चाहिए।
थोड़ा ध्यान दीजिएगा, टाइम हो रहा है टेन ए एम एंड यहाँ पे क्या इंसिडेंस हुआ आप देख सकते हैं। लोग मुझे बोलते हैं टारगेट से पहले सर आप क्यों स्क्वायर ऑफ कर देते हैं, एंड वही सब कमेंट मेरा दिमाग में घूमता है। मुझे लगता है कि नहीं थोड़ा सा मैं बड़ा प्रॉफिट ले सकता हूँ, ले लेता हूँ। एंड वही चक्कर में आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या इंसिडेंस होता है। देखिए हर टाइम पे सिर्फ मेरी गलतियाँ नहीं होती है, आप लोग जो कुछ भी कमेंट करते हैं हर एक कमेंट को मैं पढ़ता हूँ एंड वो सब दिमाग में रहता है कि हाँ मुझे ऐसा करना चाहिए था, मुझे वैसा करना चाहिए था। मैं हमेशा कभी भी देखिए मैं टारगेट को फॉलो करता नहीं हूँ, जो भी मुझे लॉजिकल पॉइंट दिखता है ना मैं उसी पॉइंट पे मैं निकल जाता हूँ। आप मेरा प्रीवियस वीडियोस जाके देख सकते हैं कितना सारा वीडियोस में मैंने यहाँ पे टारगेट से पहले स्क्वायर ऑफ कर दिया है। क्यों? क्योंकि मुझे ये चीज़ पता है कि मेरे साथ में क्या इंसिडेंस होगा अगर मैं नहीं स्क्वायर ऑफ करूँगा तो। बहुत टाइम स्क्वायर ऑफ मैं कर देता था, उसके बाद मार्केट बहुत ऊपर चला जाता था। लोग बोलते थे सर आपने क्यों स्क्वायर ऑफ कर दिया, एक बड़ा प्रॉफिट आपका हाथ से निकल गया। सो यही रीज़न है दोस्तों कि मैं यहाँ पे टारगेट से पहले ही जो मेरा लॉजिकल पॉइंट रहता है ना उसी सब पॉइंट पे मैं स्क्वायर ऑफ कर देता हूँ। ठीक है, ये सब भी देखिए एक लर्निंग ही होता है एक टाइप का। Live Market के साथ में मेरे साथ जो भी इंसिडेंस होता है आप लोगों तक मैं ट्रूली शेयर करने का ट्राई करता हूँ हर एक चीज़, ताकि आप लोग सीखिए। एंड जो भी एक्टिविटीज़ मैं लेता हूँ मुझे ये चीज़ पता है कि मैं अपने तरीके से बिल्कुल सही करता हूँ। बाकी ये चीज़ आज प्रूफ कर दिया मार्केट ने। आप लोग कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि मैं जो भी लॉजिकल पॉइंट पे स्क्वायर ऑफ करता हूँ वहाँ पे क्या वो सही है कि नहीं है। अगर नहीं करेंगे तो ऐसा कंडीशन आपके साथ में बहुत टाइम हो सकता है। ये सब चीज़ें मैं बहुत टाइम फेस कर चुका हूँ, पहले प्रॉफिट नहीं बन पाता था, लेकिन जब मैंने एक सही प्रोसेस पे चलना चालू किया ना, जो चीज़ लोग बोलते हैं टारगेट से पहले निकलिए, वन इस टू थ्री का रखिए टारगेट, वो सब दोस्तों पॉसिबल नहीं हो पाते। वो सबसे कभी भी आप एक इनकम जनरेट कर ही नहीं पाएंगे। जो चीज़ मार्केट आपको सिखाता है ना वही चीज़ आपको यहाँ पे मार्केट के साथ में काम करने को मिलता है एंड वही एक एक्चुअल लर्निंग होता है, किसी का कह देने से कुछ नहीं होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा जो है ना मार्केट एकदम से नीचे आ गया, तीन हज़ार तक के आसपास का लॉस चलना स्टार्ट कर दिया मार्केट ने। चलिए कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, सेवेंटी फाइव स्क्वायर ऑफ कर ही देते हैं जो हम लोग प्रॉफिट के टाइम पे कर रहे थे, कोई बात नहीं। चलिए मुझे ये चीज़ पता है कि आज अगर मैं लॉस बुक कर रहा हूँ फिर मुझे आज अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही, एक दिन मेरा ऐसा होगा कि तीस चालीस पचास साठ सत्तर हज़ार का मैं प्रॉफिट कमा लूँगा जिस दिन मार्केट मेरे फेवर में होगा। आज भी मार्केट मेरे ही फेवर में था, लेकिन यहाँ मैंने स्क्वायर ऑफ नहीं किया। बहुत लोग बोलते हैं सर थोड़ा सा रुक जाया कीजिए, टारगेट से पहले ना स्क्वायर ऑफ कीजिए आप। इसलिए मेरा ये माइंड में था कि नहीं आज मैं स्क्वायर ऑफ नहीं करता हूँ, हो सकता है थोड़ा सा एकदम से प्रॉफिट आ जाए, जैसा कल यहाँ पे आया था वैसा मैंने सोचा आज आ जाएगा, बड़ा प्रॉफिट कमा लूँगा। लेकिन बड़ा प्रॉफिट तो छोड़िए, कुछ भी यहाँ पे हम लोगों को देखने को नहीं मिला, उल्टा जो है लॉस ही लेके हम लोग बैठ गए। वेट करेंगे, देखते हैं कैसा ये लेवल पे रिएक्ट कर रहे हैं मार्केट।
तो ध्यान दीजिएगा, टाइम हो रहा है दस बज के सत्रह मिनट। पता नहीं ये कौन सा जादुई कैंडल बना, एकदम से आप देख सकते हैं दोबारा से एक और रिकवरी पे जा रहा है मार्केट। खैर जो भी है अपने ट्रेड को हम लोग स्क्वायर ऑफ कर देंगे और ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं करेंगे मार्केट बहुत ज़्यादा ऊपर जाएगा। हम लोगों ने नीचे के लेवल पे ना कुछ लॉसेस बुक किया है एंड यहाँ पे सडन एक ऐसा कैंडल बन गया ना, एक टाइप का ये जादुई कैंडल बना हुआ है, एकदम से नीचे आके एकदम से फिर दोबारा से देख सकते हैं ऊपर जा रहा है। थोड़ा बहुत देखिए रिट्रेसमेंट पे जा रहा है। क्या होता है ना, लोअर हाई लोअर लो जब भी बनता है ना तो वहाँ पे ना मार्केट रिट्रेसमेंट थोड़ा बहुत करता है, ठीक है। एकदम से रिट्रेसमेंट कर देगा, फिर एकदम से नीचे आ जाएगा। ये सब चीज़ें मैं फेस कर चुका हूँ बहुत सारा टाइम। देखते हैं अभी सभी पोजीशन को कहाँ पे स्क्वायर ऑफ करना है। वैसे अगर आप देखेंगे तो आज भी मतलब टाइम ही वेस्ट हो गया हम लोगों का, कुछ भी प्रॉफिट जो है ना हाथ में नहीं आया दोस्तों। खैर जो भी है मेरे साथ जो भी इंसिडेंस होता है दोस्तों, ट्रूली मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने का ट्राई करता हूँ। एंड मुझे ये उम्मीद है कि आप लोग हमेशा एक राइट डायरेक्शन को ही फॉलो करते हुए आगे बढ़िएगा। किसी का भी बड़े प्रॉफिट्स को देख के मार्केट में इतना ईजिली काम करने मत आइएगा। पहले सीख लीजिए, सीखने में कोई दिक्कत नहीं, लेकिन डिफिकल्टीज है दोस्तों, मेरी बात मानिए, डिफिकल्टीज है, कठिनाइयां है जो आपको फेस करना पड़ेगा ड्यूरिंग द लाइव मार्केट. उस टाइम पे वो बड़े प्रॉफिट जब आपको याद आएंगे, दूसरे के बड़े प्रॉफिट जब आप नहीं कर पाएंगे ना, बहुत दुख होगा आपको। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कैंडल्स का क्या बिहेवियर रहा, एकदम से ये लेवल के आसपास में दोबारा से चला गया मार्केट, ठीक है। चलिए जो भी है, अगर मार्केट देखिए ऊपर भी चला गया ना तो भी शायद बहुत ज़्यादा प्रॉफिट ना कमा पाऊँ, क्योंकि मैंने क्वांटिटी नीचे के लेवल पे भी स्क्वायर ऑफ कर दिया है, ठीक है। चलिए और ज़्यादा वेट नहीं करेंगे, जो भी इंसिडेंस रहा मैंने आप लोगों तक शेयर करने का ट्राई किया। ओके, ट्रेड को हम लोग स्क्वायर ऑफ करने का ही प्लान करेंगे। अब 75 क्वांटिटी है हम लोगों के पास में। कैसा लगा ये ट्रेड आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। थोड़ा सा और भी ऊपर जा रहा है ना, लेकिन ज़्यादा वेट नहीं करेंगे, चलिए ना रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। मुझे लगा कि यहाँ पे कुछ लॉस ही हम लोगों के हाथ में आएगा, लेकिन मैं आप लोगों को सिखाने में फुल फोकस रहता हूँ एंड मार्केट ने भी मेरे को यहाँ पे लॉस होने से बचा लिया। एकदम से पता नहीं कैसा जो कैंडल यहाँ पे बन गया। अगर यहाँ से ऊपर जा रहे हैं ना तो शायद और भी थोड़ा बहुत ऊपर डायरेक्शन की ओर मार्केट भी जा सकता है, ठीक है, स्ट्रॉन्गनेस शो करते हुए। मिलते एक नेक्स्ट ट्रेड के साथ में, एक न्यू एजुकेशन के साथ में। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, take care.